नमस्कार मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने channel Eternal Edusense classes for Sanskrit में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की क्लास में हम लेकर आए हैं अंडरस्टैंडिंग द लर्नर यानी शिक्षार्थी को समझना। ये जो आपका टॉपिक है, इससे बनने वाले जो भी प्रश्न हैं उनको लेकर आए हैं। तो ये टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं। तो जो ये टॉपिक है जिसमें आप शिक्षार्थी को समझना, इसमें बहुत सारी चीज़ें थ्योरी के माध्यम से पढ़ा दी गई थी। तो इसमें ज़्यादातर शिक्षार्थी के विषय में ही चर्चा हुई थी। इसमें आपका वृद्धि विकास वृद्धि विकास किशोरावस्था के बारे में बात काफ़ी डिटेल में समझाया गया है। उसके अलावा जो बच्चे का समाजीकरण है उसको भी पढ़ाया गया है। तो इनसे बनने वाले जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनको हम इस क्लास के माध्यम से देखेंगे। तो अगर आप हमारी क्लास में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अंडरस्टैंडिंग द लर्नर यानी शिक्षार्थी को समझना, इससे बनने वाले जो भी प्रश्न हैं, ये आपका यूनिट फर्स्ट है, इससे बहुत सारे प्रश्न बनेंगे। तो चलिए एक एक प्रश्न को देख लेते हैं। आशा करती हूँ कि इस प्रश्न को देखने के बाद इस टॉपिक से कोई भी प्रश्न छूटेगा नहीं, आपको ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये आप देख सकते हैं, ये अभ्यास प्रश्न है। तो जो सबसे पहला प्रश्न है वो स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और मैं पहले प्रश्न को पढ़ती हूँ, उसके बाद इसके आंसर्स को भी हम देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, एक मिनट, तो पहला प्रश्न है, विकास का चरणीय सिद्धांत निम्नलिखित नियमों में से किस पर स्पष्ट रूप से जोर देता है? तो आप देख सकते हैं कई ऑप्शन हैं। तो मैं सीधे सीधे आंसर को ही पढ़ देती हूँ क्योंकि हमारे पास बहुत समय नहीं है। वैसे आप लोग सोच लीजिए, स्क्रीन पे दिया हुआ है। विकास का चरणीय सिद्धांत निम्नलिखित नियमों में से किस पर स्पष्ट रूप से जोर देता है? तो इसका आंसर है विकास की अनिरंतरता पर। फिर अगला प्रश्न है, मीना अब शब्दों का प्रयोग करने लगी है तथा यह समझने लगी है कि शब्द वस्तुओं के प्रतीक हैं। अब तर्क करने लगी है, परंतु प्रत्ययों का संरक्षण और क्रमबद्धता नहीं कर पाती। मीना पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था पर है? तो ये जो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था है उस पर मीना है। अगला प्रश्न है, कथन है और कारण है। तो प्रश्न है, एक बच्चे की विकास की प्रगति को दसवीं उम्र के बच्चों के विकास की दर से तुलना करके सटीकता से मापा जा सकता है। तर्क है, विकास का स्वरूप व गति सभी बच्चों के लिए एक समान होता है तथा सभी सांस्कृतिक परिवेश में समान रहता है। तो आपको सही विकल्प चुनना है। तो देखिए, कह रहा है एक बच्चे की विकास की प्रगति को दसवीं उम्र के बच्चों के विकास की दर से तुलना करके सटीकता से मापा जा सकता है। नहीं मापा जा सकता है, ये गलत है। विकास का स्वरूप व गति सभी बच्चों के लिए एक समान होता है तथा सभी सांस्कृतिक परिवेश में समान रहता है, ये भी गलत है, यानी ए और आर दोनों गलत है। तो आपका आंसर होगा ए और आर दोनों गलत है, तो डी वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसमें से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो आपको देखना है इसमें से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं। विकास एक धा विकास एक धारणीय और एक आयामी होता है। विकास ऊपर से नीचे और केंद्र से बाहर की ओर होता है। अगर आप थ्योरी पढ़े होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा। फिर है अगला ऑप्शन, विकास आनुवंशिकता और संपोषण से प्रभावित होता है। और अगला है विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है। तो ये वाला जो ऑप्शन है, पहला वाला, विकास एक धारणीय और एक आयामी होता है, ये बिल्कुल गलत है। विकास एक धारणीय और एक आयामी नहीं होता है। बाकी जितने भी ऑप्शन आप देख रहे हैं, विकास ऊपर से नीचे और केंद्र से बाहर की ओर होता है, ये भी सही है। विकास आनुवंशिकता और संपोषण से प्रभावित होता है, ये भी सही है। विकास सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है, ये भी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से विकास के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो फिर से देखिए, विकास के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है।
विकास आनुवंशिकता व पर्यावरण की अंतःक्रिया का उत्पाद है, ये सही है। विकास का कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, ये भी सही है। विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, ये भी सही है। लेकिन विकास की दर एक समान और सार्वभौमिक है, ये गलत है। अब हम अगला प्रश्न देखेंगे। शीर्षगामी सिद्धांत विकास के किस क्षेत्र पर लागू होता है? तो जो शीर्षगामी विकास का जो सिद्धांत होता है वो गा शीर्षगामी सिद्धांत विकास के किस क्षेत्र पर लागू होता है? कौन से विकास के क्षेत्र पर लागू होता है शीर्षगामी सिद्धांत? तो ये जो गामक विकास होता है इसके क्षेत्र पर लागू होता है। अगला प्रश्न है, बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? तो आप लोग अगर थ्योरी पढ़े होंगे तो वहां पे जाके देख लीजिएगा, इसकी मैंने पूरी थ्योरी भी डाल दी है। बहुत मुश्किल से चौवन मिनट की क्लास है, आप जाके वहां पढ़ लेंगे तो तब इन प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो आपको बहुत मजा आएगा। बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास शैशवावस्था में होता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था इस अवधि की ओर संकेत करती है। तो जो प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है वो तीन से आठ वर्ष तक की अवस्था होती है, ये आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर अगला प्रश्न है, विकास का सिर, जो विकास का सिर होता है पदा पदाभिमुख दिशा सिद्धांत व्याख्या करता है कि विकास इस प्रकार आगे बढ़ता है। तो आप देख लीजिए जो विकास का सिर में पदाभिमुख दिशा सिद्धांत किस चीज की व्याख्या करता है, तो विकास किस प्रकार आगे बढ़ता है इन सारे ऑप्शनों में आपको देखना है। तो सिर से पैर की ओर, इसको चित्र के माध्यम से वहां पे डिटेल में पढ़ाया गया है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, मानव विकास को क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है जो है, तो मानव विकास को आप जाके वहां पढ़ेंगे तो मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और शारीरिक क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? तो सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण क्या बताए थे वहां पे? लिखना जो है वो सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, किशोर, ये आपको भरना है, का अनुभव कर सकते हैं, किस चीज का अनुभव कर सकते हैं? तो किशोर जो है दुश्चिंता और स्वयं से सरोकार का अनुभव कर सकते हैं। किशोर जो है वो दुश्चिंता और स्वयं से सरोकार का अनुभव कर सकते हैं।
अगला प्रश्न है, अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से किसका हिस्सा है? तो अवधारणाओं का विकास आप ऑप्शन देख लीजिए और अपने मन में सोच लीजिए कि ये आंसर होना चाहिए और मैं सीधे आंसर ही बताऊंगी। अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से किसका हिस्सा है? तो अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से बौद्धिक विकास का हिस्सा है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका मिलान उचित है? तो आप देख लीजिए किसका मिलान उचित होगा आपके हिसाब से। संवेगात्मक विकास परिपक्वता जो है इसका मिलान उचित है। अगला प्रश्न है, मानव विकास है, मानव विकास क्या है? मानव विकास जो है मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है। तो मानव विकास जो है मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है, इसलिए आपका आंसर होगा डी वाला, ए और बी। अब देखिए अगला है प्रश्न, शैशव काल की अवधि क्या है? तो आपको सारी अवधियां भी याद करनी होगी। तो शैशव काल जो है जन्म से दो वर्ष तक की अवधि होती है। अगला प्रश्न है, वृद्धि के अंतर्गत सम्मिलित पक्षों के संदर्भ में असत्य है। क्या असत्य है? पहले देख लेते हैं सत्य वाला। यह शारीरिक पक्षों से संबंधित है, जो वृद्धि है वो शारीरिक पक्षों से संबंधित है, ये सत्य है। यह जीवन पर्यंत होती है, ये भी सत्य है। लंबाई, वजन आदि वृद्धि के उदाहरण है, ये भी सही है। यह मात्रात्मक होती है, ये गलत है। आगे है विकास के संदर्भ में सत्य है। क्या सत्य है विकास के संदर्भ में? तो हम सीधे सत्य वाला ही देख लेते हैं। तो देखिए विकास के सभी पक्षों में परिवर विकास के सभी पक्षों के परिवर्तन सम्मिलित होते हैं, यानी विकास में सभी पक्षों के परिवर्तन सम्मिलित होते हैं, ये सत्य है। विकास गर्भ से प्रारंभ होकर मृत्यु तक चलता है, ये भी सत्य है। विकास मात्रात्मक है और गुणात्मक भी, ये भी सत्य है। तो उपर्युक्त सभी सत्य है। अगला है विकास की वह विशेषता जो वृद्धि से अलग करती है। इसमें आपको विकास की उस विशेषता को देखना है जो वृद्धि से अलग करती है। तो इसका आंसर होगा वृद्धि का संबंध संरचनात्मक पक्ष से जबकि विकास का कार्यात्मक पक्ष से है। फिर आपको असत्य कथन ज्ञात करना है, इसमें कौन सा असत्य है? तो देखिए व्यवहारात्मक संकेत विकास के सर्वाधिक व्यापक परिचायक होते हैं, ये सत्य है। विकास का अवलोकन, मूल्यांकन और मापन किया जा सकता है, ये भी सत्य है।
विकास व्यक्ति की अधिकतम संगठन और पूर्णता की प्रक्रिया है, ये भी सही सत्य है, लेकिन विकास परिपक्वता और कार्यपरक सुधार की वह प्रक्रिया है जो संरचना एवं स्वरूप में मात्रात्मक व परिणात्मक परिवर्तनों के फलस्वरूप होती है, ये बिल्कुल गलत है। अगला प्रश्न है, विकास में दृष्टिगत होती है, विकास में दृष्टिगत होती है क्या? इसका आंसर है सी वाला। विकास जैविक, संज्ञानात्मक और समाज सांवेगिक प्रक्रियाओं की परस्पर अंतःक्रिया से प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है, प्रथम तीन वर्षों में विकास तीव्रता से होता है किंतु उसके बाद गति धीमी पड़ जाती है, परंतु फिर भी विकास जारी रहता है। यह विकास का कौन सा सिद्धांत है? तो यह विकास का निरंतरता का सिद्धांत है। निरंतरता के सिद्धांत में क्या होगा? प्रथम तीन वर्षों में विकास तीव्रता से होता है किंतु उसके बाद गति धीमी पड़ जाती है, परंतु फिर भी विकास जारी रहता है। यह विकास का निरंतरता का सिद्धांत है। अब अगला प्रश्न है, विकास गुणनफल है किसका किसका? तो विकास गुणनफल है केवल आनुवांशिकी एवं वातावरण का, केवल परिपक्वता और अधिगम का। इसका आंसर होगा ए बी दोनों, आनुवंशिकी, वातावरण, परिपक्वता और अधिगम, इन सबका गुणनफल है विकास। अगला प्रश्न है, बालक को बालक को बोला गया पहला शब्द और रखा गया पहला कदम पूर्व के निरंतर विकास कार्यों से संबंधित है। यह कथन किस सिद्धांत से संबंधित है? तो यह संचयी प्रगति से संबंधित है। अगला प्रश्न है, एक स्वस्थ मस्तिष्क स्वस्थ शरीर में निवास करता है, यह कथन विकास के किस सिद्धांत से संबंधित है? तो ये विकास के विभिन्न पक्षों के संबंध का सिद्धांत है। अगला प्रश्न है, बालक की भाषा का विकास उसके जन्म के समय से शुरू होता है, तत्पश्चात ध्वनि, अक्षर, शब्द, वाक्य का ज्ञान होता है। ये कौन सा सिद्धांत है? ये सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत है। अगला प्रश्न है, शिशु पहले पूरे कंधे फिर कोहनी, तत्पश्चात कलाई और अंगुलियों का प्रयोग किसी वस्तु को पकड़ने के लिए करते हैं, यह किस प्रकार की प्रगति है? तो यह प्रॉक्सिमोडिस्टल प्रगति है, इसको याद कर लीजिए। इसको जब शिशु पहले पूरे कंधे फिर कोहनी, तत्पश्चात तत्पश्चात कलाई और उंगलियों का प्रयोग किसी वस्तु को पकड़ने के लिए करते हैं, यह किस प्रकार की प्रगति है? तो इसको रट लीजिए, प्रॉक्सीमोडिस्टल। शैशवावस्था की विशेषता नहीं है, तो कौन कौन सी शैशवावस्था की विशेषता है उसको पहले देख लेते हैं, तो गलत वाला तो अपने आप मिल जाएगा। अधिगम की तीव्रता शैशवावस्था की विशेषता है, अपरिपक्वता ये भी है, परनिर्भरता ये भी है, लेकिन शारीरिक विकास की मंदता ये बिल्कुल गलत है, ये शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। अगला है वह अवस्था जिसमें बालक न तो सामाजिक होता है न आसा, न ही असामाजिक, वो कहलाती है, ये कहलाती है शैशवावस्था। अगला प्रश्न है, पूर्व बाल्यावस्था को नहीं कहते हैं, क्या नहीं कहते हैं? गंदी अवस्था। और पूर्व बाल्यावस्था को क्या-क्या कहते हैं? खिलौनों की अवस्था होती है, तैयारी की अवस्था होती है और समस्या की अवस्था होती है, गंदी अवस्था नहीं होती है। अगला है, निम्नलिखित में से पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता है, तो जो पूर्व बाल्यावस्था है उसकी विशेषता है अनुकरण भी बच्चे करते हैं, प्रश्न भी पूछते हैं और जिद भी करते हैं, तो उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, बहुआयामी विकास जैविक और सामाजिक भावनात्मक क्षेत्र में होता है, तो इसका आंसर होगा संज्ञानात्मक। तो बहुआयामी विकास जैविक, संज्ञानात्मक और सामाजिक भावनात्मक क्षेत्रों में होता है। अगला प्रश्न है, विकास का कौन सा सिद्धांत बताता है कि विकास में अक्सर कई क्षमताएं शामिल होती हैं जो अलग-अलग दिशाएं लेती हैं, विभिन्न प्रकार के परिवर्तन या स्थिरता दिखाती हैं। विकास बहुआयामी होता है। अगला प्रश्न है, शीर्षगामी सिद्धांत के अनुसार विकास का अग्रसरण होता है सिर से पैर तक। अगला प्रश्न है, बालक के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर अग्रसर होता है। अगला प्रश्न है, विकास से की ओर बढ़ता है, तो ये आपको फिलिंग द ब्लैंक्स को भरना है, तो विकास जो है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है। फिर है, निम्न में से विकास का कौन सा सिद्धांत गलत है? तो सही वाला देख लेते हैं। विकास में व्यक्तिगत भिन्नता होती है, यह एक सतत प्रक्रिया है, यह पूर्वानुमेय है, ये सब सत्य है। लेकिन विकास आकस्मिक घटनाओं का परिणाम है, ये बिल्कुल असत्य है।
तो निम्न में से किस विकास का कौन सा सिद्धांत गलत है? तो ये वाला जो गल, ये वाला जो ऑप्शन है ये गलत है। विकास आकस्मिक घटनाओं का परिणाम है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन व्यक्ति के विकास की प्रक्रिया के बारे में सही है? तो विकास की प्रक्रिया एक दिशी होती है, ये गलत है। यह केवल व्यक्ति की आनुवंशिकता से प्रभावित होता है, ये भी गलत है। विकास की प्रक्रिया में सांस्कृतिक विविधताएं होती हैं, ये सही है, लेकिन यही ऑप्शन सही है, ये भी गलत है। विकास केवल वातावरणीय कारकों द्वारा निर्धारित होता है, ये भी गलत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि एवं विकास के संदर्भ में सही नहीं है? तो पहले जो सही है उसको देख लेते हैं। कौन सा वृद्धि एवं विकास के संदर्भ में सही नहीं है? तो निकट से दूर ये सही है, सिर से पैर ये भी सही है, वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतक्रिया ये भी सही है, लेकिन पैर से सिर ये गलत है, सिर से पैर होता है। अगला प्रश्न है, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह कथन विकास के किस सिद्धांत से संबंधित है? तो यह विकास की निरंतरता का सिद्धांत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो चलिए देख लेते हैं। विकास एक जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है, ये सही है। विकास व्यक्तिवादी है, ये भी सही है। विकास परिपक्वता पर नहीं रुकता, ये भी सही है। लेकिन विकास हमेशा समान रूप से होता है, ये गलत है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सत्य है? तो देखिए, सामान्य क्षमता बच्चे के विकास के सभी चरणों में विशिष्ट क्षमता रखती है, ये सही है। बाकी जितना भी है वो गलत है। बच्चा अपने पैरों पर सिर से पहले नियंत्रण प्राप्त करता है, ये गलत है। जीवन के अंतिम चरणों में विकास अचानक स्फुरण होता है, ये भी गलत है। बच्चा पहले उंगलियों को नियंत्रित करता है और फिर बाजू को नियंत्रित करता है, ये भी गलत है। लेकिन ये वाला सही है, सामान्य क्षमता बच्चे के विकास के सभी चरणों में विशिष्ट क्षमता रखती है। अगला प्रश्न है, सर्पिल बनाम रैखीय वृद्धि का सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये वृद्धि और विकास से संबंधित है। तो याद कर लीजिए, सर्पिल बनाम रैखीय वृद्धि वृद्धि और विकास से संबंधित है। अगला प्रश्न है, सना ने अपनी कमीज का बटन बंद करने व कलम पकड़ना सीखने से पहले गिलास और बोतल पकड़ना सीख लिया, यह उदाहरण किस ओर संकेत करता है?
तो यह उदाहरण विकास की दिशा अधोगामी है, इस पर संकेत करता है। अगला प्रश्न है, विकास आमतौर पर सिर से पैर तक होता है, विकास के इस सिद्धांत को क्या कहते हैं? मस्तिष्क मस्तिष्क मस्तिष्काधोमुखी, ठीक है, मस्तिष्क अधोमुखी सिद्धांत कहते हैं इसको, जो सिर से पैर तक होता है, ये पूछता है। अगला प्रश्न है, एक बच्चा पेंसिल पकड़ने और लिखने से पहले गेंद फेंकने की क्षमता प्राप्त कर लेता है, यह स्थिति विकास के किस सिद्धांत की ओर इशारा करती है? तो यह अधोगामी सिद्धांत की ओर इशारा करती है। अगला प्रश्न है, किशोरों की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं? तो चलिए देख लेते हैं, किशोरों की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं? तो देखिए, वयस्कों को नियंत्रण से बढ़ती स्वतंत्रता चाहिए होती है, तीव्र मनोवैज्ञानिक परिवर्तन इनकी विशेषता है, ये नहीं है। भावनात्मक रूप से परिपक्व, ये गलत है। तार्किक दृष्टिकोण से क्रिया करना, ये भी गलत है। समकक्ष समूहों के साथ गतिविधियों पर अधिक ध्यान देना, ये सही है। तो किशोरों की जो विशेषताएं हैं वो ये ये हैं, वयस्कों को नियंत्रण से बढ़ती स्वतंत्रता, तीव्र मनोवैज्ञानिक परिवर्तन, समकक्ष समूहों के साथ गतिविधियों पर अधिक ध्यान देना। तो ए, बी और ई, यानी ऑप्शन डी ये सही है। अगला प्रश्न है, किशोरावस्था में किस मनोवैज्ञानिक ने तूफान और तनाव शब्द प्रतिपादित किया? तो आप लोग दिमाग में सोच लीजिए इसका क्या होगा आंसर, स्टैनली हॉल। WHO के अनुसार कौन सा आयु समूह किशोरावस्था में आता है? तो आता है 10 से 19 वर्ष, ठीक है। WHO के अनुसार 10 से 19 वर्ष किशोरावस्था में आता है। अगला प्रश्न है, किशोरावस्था के में किसके माध्यम से समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज किया जाता है? स्कूल प्रणाली के माध्यम से। एक मिनट, ए सी डी, परिवार उन्मुखीकरण, स्कूल प्रणाली, सहभागी समूह परस्पर क्रिया के द्वारा। किशोरावस्था में किसके माध्यम से समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज किया जाता है? परिवार उन्मुखीकरण के द्वारा, स्कूल प्रणाली के द्वारा, सहभागी समूह परस्पर क्रिया के द्वारा। लेकिन धार्मिक संबद्धता ये भी गलत है, पड़ोस आतिथ्य ये भी गलत है। तो ऑप्शन होगा ए सी डी। अगला प्रश्न है, स्व अधिगम के अनुकूलन के निम्नलिखित में से कौन सा प्रेरक सिद्धांत सबसे अधिक सहायक होगा?
तो इसका आंसर होगा समकक्षता की आवश्यकता को पूरा करने की गुंजाइश प्रदान करना। अगला प्रश्न है, एक छात्रा विज्ञान में प्रतिभा और रुचि दिखाती है, लेकिन उसके माता-पिता उसे मानविकी विषय लेने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, आप लड़की को क्या सलाह देंगे? तो इसका आंसर होगा उसके माता-पिता से बात करें और उसकी प्रतिभा को इंगित करें। अगला प्रश्न है, काश मैं सुंदर होता दर्शाता है किस चीज को? आदर्श आत्म अवधारणा को। काश मैं सुंदर होता, ये आदर्श आत्म अवधारणा को दर्शाता है। अगला प्रश्न है, शरीर के आकार में वृद्धि होती है क्योंकि? संज्ञानात्मक विकास होता है। ठीक है, शरीर के आकार में वृद्धि की होती है संज्ञानात्मक विकास के द्वारा। अगला प्रश्न है, परिपक्वता का संबंध किससे है? तो परिपक्वता का संबंध विकास से है। बालकों के व्यक्तिगत विकास इसके लिए क्या होगा? बालकों के व्यक्तिगत विकास के लिए कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, परंतु सभी बच्चों के विकास की दर अलग-अलग होती है। ठीक है, बाकी ऑप्शन देख लीजिए, वो गलत है। बालकों के व्यक्तिगत विकास के लिए विकासात्मक प्रतिमानों को उद्धृत करने करके सटीकता से वो पक्के तौर पर भविष्यवाणी की जा सकती है, ये गलत है। पूर्वानुमान बिल्कुल नहीं लगाया जा सकता, ये भी गलत है। अव्यवस्थित व असतत होता है, ये भी गलत है। लेकिन कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, परंतु सभी बच्चों के विकास की दर अलग-अलग होती है, ये सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देख लेते हैं। विकास क्रमबद्ध नहीं होता, ये गलत है। विकास अव्यवस्थित होता है, ये भी गलत है। विकास एक सतत प्रक्रिया है, ये बिल्कुल सही है। विकास प्रतिमान सांस्कृतिक परिवेश से प्रभावित नहीं होते, ये भी गलत है। तो ये वाला सही है, विकास एक सतत प्रक्रिया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो चलिए देख लेते हैं। विकास क्रमबद्ध व व्यवस्थित होता है, ये सही है। विकास केवल आनुवंशिकता से प्रभावित होता है, यही गलत है। विकास के सभी क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर है, ये भी सही है। विकास की गति व्यक्तिगत होती है, ये भी सही है। लेकिन विकास केवल अनुवांशिकता से प्रभावित होता है, यही वाला जो कथन है ये सही नहीं है। अगला प्रश्न है, अभिकथन ए, बच्चों के शारीरिक विकास में देरी के लिए पूरी तरह से उनकी आनुवांशिक बनावट को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। कारण, बच्चों के शारीरिक विकास के लिए वंशानुगत कारक ही उत्तरदायी होते हैं।
तो ये वाला जो अभिकथन है, बच्चों के शारीरिक विकास में देरी के लिए पूरी तरह से उनकी आनुवंशिक बनावट को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, ये गलत है। और कारण भी गलत है, बच्चों के शारीरिक विकास के लिए वंशानुगत कारक ही उत्तरदायी होते हैं, तो ये भी गलत है। तो ये वाला ऑप्शन सही है, ए और आर दोनों गलत है। अगला प्रश्न है, चार से पांच साल की उम्र के बच्चे अक्सर अपने आप से बातचीत करते हैं। लेव वायगोत्स्की के अनुसार यह वाक्य उनको अपनी सोच नियमित करने में मदद करता है। अगला प्रश्न है, बच्चों के विकास का क्रम सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। बच्चों के विकास का जो क्रम होता है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। अगला प्रश्न है, अभिकथन है, बच्चे सर्वप्रथम अपने परिवार में व्यवहार के तरीके सीखते हैं और मूल्यों और जीवन के मानदंडों को जानते हैं। कारण है, परिवार बच्चों के समाजीकरण का एक द्वितीयक अभिकारक है। तो इसमें जो है मुझे लग रहा है ए सही होना चाहिए और आर बिल्कुल गलत है। द्वितीयक अभिकारक नहीं, ये प्राथमिक अभिकारक है। तो चलिए देख लेते हैं, जो सी वाला है ए सही लेकिन आर गलत है। तो ए बिल्कुल सही है, बच्चे सर्वप्रथम अपने परिवार में व्यवहार के तरीके सीखते हैं और मूल्यों और जीवन के मानदंडों को जानते हैं। अगला प्रश्न है, ये देखिए फिलिंग द ब्लैंक्स है, इसमें भरना है। और बच्चों के समाजीकरण के द्वितीयक कारक हैं, इसका डिटेल वीडियो मैंने डाल दिया है, तो आपको प्राथमिक कारक और द्वितीयक कारक बड़े ही आसानी से मिलने वाले हैं। तो स्कूल और धर्म, तो स्कूल और धर्म बच्चों के समाजीकरण के द्वितीयक कारक हैं। अगला प्रश्न है, कथन है, बच्चे अपनी संस्कृति में व्यवहार करने के उपयुक्त तरीके अपने दोस्तों, मीडिया जैसे कई स्रोतों में सीखते हैं। तर्क है, समाजीकरण एक प्रक्रिया है जो बहुत औपचारिक व अनौपचारिक साधनों के जरिए होती है। अब आप बताइए इसका विकल्प चुनना है। तो जो ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है, तो आप इसको देख सकते हैं, बच्चे अपनी संस्कृति में व्यवहार करने के उपयुक्त तरीके अपने दोस्तों, मीडिया जैसे कई स्रोतों में सीखते हैं, क्योंकि समाजीकरण एक प्रक्रिया है जो बहुत औपचारिक व अनौपचारिक साधनों के जरिए होती है। तो ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, बच्चे अपने बच्चे अपने समाज के बारे में जानकारी, कौशल, मूल्य और रीतियां केवल अभिभावकों से ही सीखते हैं। ये मुझे गलत लग रहा है। तर्क है, बच्चों का समाजीकरण एक सरल एवं रैखीय प्रक्रिया है, ये भी गलत ही होना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं, ए और आर दोनों ही गलत है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से कारकों द्वारा विद्यालयों में बच्चों का अधिगम से जुड़ाव प्रभावित होता है? तो देखिए, पारिवारिक समाजीकरण, समकक्षी संबंधों, सांस्कृतिक मूल्य, बच्चों का आत्मसम्मान। तो ये जितने भी कारक हैं ये विद्यालयों में बच्चों के अधिगम से अधिगम जुड़ाव इससे प्रभावित होता है। तो इसका होगा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। बच्चे अपने समाज के बारे में ज्ञान रहने के कौशल, मूल्य, रीतियां किससे सीखते हैं? आस पड़ोस से भी सीखते हैं, धर्म, स्कूल, समकक्षीय समूह। तो इसका होगा डी, पहला, दूसरा। सीखने के सामाजिक संदर्भ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, संप्रेषण व अंतःक्रिया सीखने के लिए महत्वपूर्ण है, ये सही है। सीखने का सभी कार्य व्यक्ति द्वारा उनके दिमाग में किया जाता है, ये गलत है। विद्यार्थी स्कूल में अपनी संस्कृति से बहुत सी समझ लेकर आते हैं, ये भी सही है। जब विद्यार्थी एक दूसरे की सहायता करते हुए सहयोगात्मक रूप से काम करते हैं तो उनका अधिगम सुदृढ़, प्रबलित व परिष्कृत होता है, ये भी सही है। तो ये पूछ रहा है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो ये वाला आंसर होगा सीखने का सभी कार्य व्यक्ति द्वारा उसके दिमाग में किया जाता है, ये गलत है। अगला प्रश्न है, शहरों में बच्चों का बहुत सारा खेल उन रियलिटी टीवी शो पर आधारित होता है जो वो देखते हैं। तर्क है, इन दिनों परिवार और साथियों के अलावा मीडिया बच्चों के समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा रहा है। तो ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न है, परिवार में आरंभ होने वाली वह क्रिया जिसमें बच्चे अपनी व्यक्तिगत पहचान जानना शुरू करते हैं, भाषा सीखते हैं और आरंभिक संज्ञानात्मक कौशल विकसित करते हैं, क्या कहलाती है? ये प्रारंभिक समाजीकरण कहलाती है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, जिस प्रक्रिया से व्यक्ति मानव के लिए परस्पर निर्भर होकर व्यवहार करना सीखता है वह प्रक्रिया है समाजीकरण। इसमें रिक्त स्थान है, किसके इस्तेमाल से विद्यार्थियों की उपलब्धि में होने होने की संभावना है? तो इसको हम लोग बता देते हैं। सामाजिक, यहाँ पे होगा सामाजिक सहयोग के इस्तेमाल से विद्यार्थियों की उपलब्धि में होने की वृद्धि संभावना है। तो इसका आंसर होगा सामाजिक सहयोग और वृद्धि। अगला है, बच्चों के समाजीकरण में परिवार कौन सी भूमिका निभाता है? तो परिवार मुख्य भूमिका परिवार निभाता है। निम्नलिखित में से किस प्रकार के समाजीकरण में संस्कृति से संबंधित सामाजिक कौशल और विकास की अवस्था के विकास पर अधिक ध्यान दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा विकासात्मक समाजीकरण। कथन है और कारण है। पहला कथन है ए, अवधारणा को दैनिक जीवन के उदाहरणों से जोड़कर सीखने के लिए सामाजिक संपर्क बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। कारण दिया है, सामाजिक अधिगम सिद्धांत को लेव वायो वायगोत्स्की द्वारा दिया गया है। सामाजिक अधिगम सिद्धांत को लेव वायगोत्स्की द्वारा दिया गया है। तो इसका ए सत्य है परंतु आर असत्य है। अवधारणा को दैनिक जीवन के उदाहरणों से जोड़कर सीखने के लिए सामाजिक संपर्क बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, ये सही है, लेकिन सामाजिक अधिगम सिद्धांत जो है लेव वायगोत्स्की द्वारा नहीं दिया गया है। अगला प्रश्न है, राधा को अपने अंतर्मुखी व्यवहार को दूर करने के लिए क्या कार्य करना चाहिए? उसे विभिन्न सामाजिक गतिविधियों में संलग्न होना चाहिए। अगला प्रश्न है, बच्चे के समाजीकरण का उद्देश्य क्या है? एक सामाजिक समूह के मानदंडों को विकसित करना। तो बच्चे के समाजीकरण का उद्देश्य है एक सामाजिक समूह के मानदंडों को विकसित करना। अगला प्रश्न है, छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समय आशाओं के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए जिससे वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सकें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है? Eco club. समाजीकरण एक प्रक्रिया है मूल विश्वास तथा अपेक्षाओं को अर्जित करने की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाजीकरण को प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है? बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं, चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समूह में स्वीकार्य है? माता पिता एवं भाई बहन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारक है? परिवार। अगला है, बच्चे का सामाजिक विकास वास्तव में आरंभ होता है उत्तर बाल्यावस्था में। अगला प्रश्न है।
विद्यालय और समाजीकरण के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? विद्यालय समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण मुख्य महत्वपूर्ण कारक है। विद्यालय समाजीकरण का एक मुख्य महत्वपूर्ण कारक है, ये सत्य है। विद्यार्थियों को विद्यालय में खेलना क्यों उचित है? तो इसका आंसर है, यह सहयोग एवं संतुलन का विकास करेगा। अगला प्रश्न है, जनसंचार माध्यम समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण माध्यम बनता जा रहा है। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सबसे उपयुक्त कथन कथन है? जनसंचार माध्यमों की पहुँच बढ़ रही है और जनसंचार माध्यम अभिवृत्तियों, मूल्यों और विश्वासों को प्रभावित करता है, ये सही है। अगला प्रश्न है, व्यवहार और कौशल सीखने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है क्या, जो बड़े समाज के भीतर एक छोटे समूह के सदस्यों के रूप में उपयुक्त है? तो इसका आंसर होगा, जो द्वितीयक समाजीकरण है वो व्यवहार और कौशल सीखने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है, जो बड़े समाज के भीतर एक छोटे समूह के सदस्यों के रूप में उपयुक्त है। अगला प्रश्न है, अधिगम की वह प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसमें बच्चे स्कूल जैसी सामाजिक संस्थाओं में प्रवेश करके सीखते हैं? द्वितीयक समाजीकरण। अगला प्रश्न है, प्राथमिक समाजीकरण की प्रक्रिया किस अवस्था से शुरू हो जाती है? शैशवावस्था। अगला प्रश्न है, बच्चे के समाजीकरण में परिवार भूमिका निभाता है? एक प्राथमिक भूमिका निभाता है। अगला प्रश्न है, प्रत्याशित समाजीकरण का क्या अर्थ है? तो प्रत्याशी प्रत्याशित समाजीकरण का अर्थ देख लेते हैं। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य समूह में शामिल होने के लिए उम्मीदवारों से समूह की संस्कृति सीखते हैं। अगला प्रश्न है, वे सामाजिक अंतर जो गहन सामाजिक अंतर की संभावनाएँ पैदा करते हैं। अतिव्यापी अंतर। अगला प्रश्न है, किसी के संस्कृति को गहन अध्ययन करने के बजाय उसके स्वयं के मानकों द्वारा मूल्यांकन करने की प्रथा को सांस्कृतिक सापेक्षतावाद। किसी के किसी के संस्कृति को गहन अध्ययन करने के बजाय उसके स्वयं के मानकों द्वारा मूल्यांकन करने की प्रथा को क्या कहा जाता है? सांस्कृतिक सापेक्षतावाद। अगला प्रश्न है, विद्यालय की संस्कृति में सामुदायिक भागीदारी आवश्यक है, क्यों आवश्यक है?
यह सभी हितधारकों की बेहतरी के लिए विद्यालय और समुदाय के बीच सौहार्दपूर्ण संबंध विकसित करने में मदद करती है। अगला प्रश्न है, सामाजिक दुनिया के बारे में जानकारी एकत्र करना और व्याख्या करना क्या कहलाता है? सामाजिक संज्ञान। अगला प्रश्न है, बच्चे का समाजीकरण निम्नलिखित में से किसके माध्यम से सबसे अच्छा प्रभावित होता है? व्यवहार के सामाजिक रूप से स्वीकार्य रूपों में छोटे बच्चों को प्रेरित करना। अगला प्रश्न है, समाज में नैतिकता के पतन के कारण हैं। अच्छे शिक्षकों का अभाव। अगला प्रश्न है, बालक बालिकाओं के सामाजिक विकास का आधारभूत अभिकरण को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माता पिता एवं परिवार। बालक बालिकाओं के सामाजिक विकास का आधारभूत अभिकरण माता पिता एवं परिवार को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख समाजीकरण एजेंसियाँ हैं? तो समुदाय, परिवार, समाज समूह, औपचारिक शैक्षणिक शैक्षणिक संस्थाएँ, ये सभी जो है प्रमुख समाजीकरण एजेंसियाँ हैं, इसलिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सब इसका आंसर होगा। समाजीकरण में बाधा किस कारण से होती है? पूर्व धारणा इसका आंसर होगा। सहकर्मी समूह के कारक हैं। द्वितीयक समाजीकरण। सहकर्मी समूह द्वितीयक समाजीकरण के कारक हैं। अगला प्रश्न है, यदि बालक का समाजीकरण न हो तो वह किस प्रकार का बनेगा? वह असामाजिक बनेगा। समाजीकरण में सामाजिक एकीकरण, संस्कृति संचरण और शामिल हैं। क्या शामिल है? व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास। अगला है, पीयर ग्रुप को संदर्भित करता है। दोस्त। फिर है, निम्नलिखित में से कौन सी खोज हमें बताती है कि बच्चों का खेल प्राचीन काल में भी जाना जाता था? ऐतिहासिक कलाकृतियाँ और दस्तावेज़। अगला प्रश्न है, शर्म और गर्व की भावना किस चरण में विकसित होता है? बचपन में। अगला प्रश्न है, अंतरंग और करीबी दोस्ती में दिखाया गया है। अंतरंग और करीबी दोस्ती में दिखाया गया है युवा वयस्कता। अगला प्रश्न है।
एक तेरह साल का लड़का ज्यादातर मामलों में अपने बड़ों से झगड़ा करता है और हमेशा खुद को सही साबित करने की कोशिश करता है। वह विकास के किस चरण में है? वह किशोरावस्था में है। अगला प्रश्न है, समाजीकरण के निम्नलिखित में से कौन सा एजेंट बच्चों को तकनीकी और बौद्धिक कौशल प्रदान करने के लिए विशिष्ट है? तो आंसर होगा स्कूल। अगला प्रश्न है, दुनिया भर के बच्चों के समाजीकरण में कौन सीधे तौर पर शामिल है? महिलाओं और लड़कियां। दुनिया भर के बच्चों के समाजीकरण में कौन सीधे तौर पर शामिल है? तो जो महिलाएं हैं और वो लड़कियां और लड़कियां। अगला प्रश्न है, स्कूल की पाठ्यपुस्तक के आपके माध्यम से समाजीकरण, स्कूल की पाठ्य पुस्तकें आपके माध्यम से समाजीकरण करती हैं। सामग्री, व्यायाम, उदाहरण, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, यदि आप एक शिक्षक बिरादरी में शामिल होते हैं और अपने समूह के अन्य लोगों की तरह पोशाक चुनते हैं तो आप प्रदर्शन कर रहे हैं किस चीज का? अनुपालन। ठीक है, तो ये थे आपके शिक्षार्थी को समझना से बनने वाले बहुत सारे प्रश्न। अब हम जल्दी ही आ, किसी और यूनिट के प्रश्नों को लेकर आपके सामने उपस्थित होंगे, तो आप लोग ये सारे प्रश्न देख लीजिए। कुल मिला के मैंने हंड्रेड प्लस प्रश्नों को बता दिया, तो आप लोग देख लीजिएगा। ये सारे प्रश्न आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।